यह वोईस टीवी न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं वोईस टीवी यूपी खबर सप्षतेश नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता वोईस टीवी यूपी पर आपका स्वागत है मामला है थाना उत्तर के कबीर नगर महला खेडा छेतर का जहां आज दोपहर करीब 30 वर्षिय सुशीला नमक महला जुलस गई आरोफ है कि किरायदार भोला और उसकी पत्नी शीला और सुशीला देवी नमक महला के बीच किसी बात को लेकर जगड़ा हो गया था जिसके चलते जिन्दा आग के हवाले कर दिया गया जिसको उपचार के लिए फिरोजबाद के ट्रॉमा सेंटर में बढ़ती कराए गया है फिलाल महला की हालत नाजुक होने पर आगरा मेडिकल कॉलिश के लिए रैफर किया गया वही मौके पर कहुंची पुलिस मामले की जाज में जुटी है बताया गया किया रोपी किरायद कि बोले बोलेगी बीवी बोलेगी बेटी जे लोग मेरी बाइक के साथ पहले भी मारा पीटी दो तिन बार कर चुके है और आज वी लोगा नाखपा छोड़े थे सुभेडे में जाब गर पर नहीं था हूं ऑसकी बेटी बोलेगी कि देव में तिरे साथ क्यादा करूंगी और आज झाल में ज़स्क लिए तो यदि घ्रोन कहांट कि रहां जर्फ लोगों और पहांग मेरे बाइस पहुंट है यह जो को है कि आ कि बात है यह कभी नगर खेड़ा मॉल्ला थाना थाना उत्तर तो बढ़नमाला किस तेगा ममला यह सुसीला नानों की मेला है जली हुए वस्ताय में आई थी काफी कंबीर वस्ताय थी पात्र रुचाब दे दिया गया पाकी तो आगरा कोड़ने के लिए अखिल वस्ताय में सेरा सथे अगरा कि दो यह सत्थिते हैं जली हम पात डाहता है कि अमें को बातिको क काफी एग वस्ताय में घ्रत तो श्युम अल्ला यह हल्मत